नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। कांग्रेस की न्याय यात्रा मणिपुर की राजधानी इम्फाल की जगह अब 34 किलोमीटर दूर थोम्बुल से शुरू होगी। कांग्रेस पार्टी ने राज्य सरकार की शर्तों की वजह से बदलाव किया है। राज्य सरकार ने यात्रा में 1000 लोगों के शामिल होने की परमिशन दी थी। कांग्रेस इन शर्तों की वजह से जगह में बदलाव किया है। कांग्रेस के मणिपुर अध्यक्ष किशम मेघचंद्र ने कहा कि हमने 2 जनवरी को जिला प्रशासन से इम्फाल के हप्ता कांगजेबुइंग मैदान से यात्रा शुरू करने की अनुमति मांगी थी। कानून व्यवस्था का हवाला देकर पहले इसे इनकार कर दिया गया। 10 जनवरी को सीएम से मुलाकात के बाद कुछ शर्तों के साथ इसकी अनुमति मिली। मेघचंद्र ने कहा कि राज्य कांग्रेस की एक टीम ने फिर से डीजीपी राजीव सिंह और इम्फाल पूर्व के डिप्टी कमिश्नर और एसपी की मौजूदगी में चीफ सेक्रेटरी विनीत जोशी से मुलाकात की थी। हमें बताया गया कि कार्यक्रम स्थल पर 1000 से अधिक लोगों को अनुमति नहीं दी जाएगी। मेघचंद्र ने कहा, शर्तें हमारे लिए चिंताजनक थी। 10 जनवरी को देर रात थोबेल जिले के डिप्टी कमिश्नर ने खोंगजोम के प्राइवेट ग्राउंड से यात्रा की अनुमति दी। इसके बाद हमने जगह बदलने का फैसला किया। 14 जनवरी को कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे यहीं से यात्रा को हरी झंडी दिखाएंगे। रूट में कोई बदलाव नहीं होगा। उधर यात्रा से 2 दिन पहले 12 जनवरी को राहुल गांधी ने दिल्ली में सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस और पीपुल्स मूवमेंट्स के लोगों से मिले। राहुल ने मीटिंग के दौरान पीएम मोदी, भाजपा और आरएसएस के अन्याय से निपटने के लिए सामूहिक प्रयास के महत्व पर जोर दिया। इस दौरान कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल और कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह भी मौजूद थे। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।